नमस्कार दोस्तों, मैं advocate Vishnudhari Singh, advocate Vishnudhari Singh legal channel में आप सभी दर्शकों का स्वागत करता हूं। दोस्तों, आज मेरे वीडियो बनाने का टॉपिक है धारा 144 दंड प्रक्रिया संहिता का। दोस्तों, code of criminal procedure code का Section 144 के अनुसार जब किसी स्थान पर, किसी कुआं पर, किसी तालाब में या किसी अन्य जगह पर जमीन पर कोई भी व्यक्ति के द्वारा कब्जा किया जाता है और वैसे व्यक्ति को हटाया जाता है जो पहले से विधिपूर्वक कब्जे में थे, तो ऐसी स्थिति में गंभीर लोक शांति भंग होने की खतरा उत्पन्न हो जाती है या गंभीर शांति भंग होने की खतरा उत्पन्न हो जाती है, या दोस्तों कहीं दंगा होने की संभावना पर या बलवा होने की संभावना पर या कहीं गंभीर बीमारी होने की संभावना पर जो संक्रामक बीमारी है दोस्तों, इन सबों की स्थिति में लोक शांति पर गंभीर खतरा उत्पन्न हो जाता है दोस्तों। वैसी परिस्थिति में कार्यपालक दंडाधिकारी को यह अधिकार है दोस्तों कि वह वहां पर निषेधाज्ञा जारी कर दे। दोस्तों, दंडाधिकारी दो तरह के होते हैं, कार्यपालक दंडाधिकारी और न्यायिक दंडाधिकारी। कार्यपालक और न्यायिक दंडाधिकारी में क्या अंतर है, इस पर मैं पहले वीडियो बनाकर अपने यूट्यूब चैनल पर पोस्ट कर चुका हूं। अगर आप उसे देखना चाहें तो हमारे डिस्क्रिप्शन बॉक्स में उसका लिंक दिया हुआ है, उसे आप देखें और हमारे उस वीडियो को देखकर आप अंतर समझें कि कार्यपालक दंडाधिकारी और न्यायिक दंडाधिकारी जुडिशियल मजिस्ट्रेट में क्या अंतर है। दोस्तों, कार्यपालक दंडाधिकारी को निषेधाज्ञा का यह अधिकार code of criminal procedure code की धारा 144 में दी गई है। दोस्तों, इस तरह के निषेधाज्ञा के आदेश में कार्यपालक दंडाधिकारी वहां पर किसी व्यक्ति को जाने से रोक सकता है, या वह व्यक्ति जो दूसरे की जमीन पर कब्जा कर रहा हो, जो विधिपूर्वक कब्जे में है, उसको हटाकर कब्जा कर रहा हो, उसे वहां पर जाने से रोक सकता है या वैसे कार्य को वहां पर संपन्न करने से रोक सकता है। दोस्तों, यह एक कार्यपालक दंडाधिकारी का एक विशेष अधिकार है लॉ एंड ऑर्डर मेंटेन करने के लिए। दोस्तों, लॉ एंड ऑर्डर के संदर्भ में कार्यपालक दंडाधिकारी ऐसे निषेधाज्ञा के आदेश को किसी के सूचना पर या अपने उसे जब ज्ञात हो जाए, अपने स्वविवेक से ज्ञात हो जाए कि ऐसी परिस्थिति में कहीं गंभीर खतरा उत्पन्न होने की संभावना है या ऐसी परिस्थिति में कहीं लोक शांति को गंभीर रूप से खतरा पहुंचने की संभावना है, तब वो इस तरह का निषेधाज्ञा आदेश जारी कर सकता है। दोस्तों दोस्तों यह आदेश किसी व्यक्ति के विरुद्ध भी हो सकता है। व्यक्ति के विरुद्ध कब दोस्तों? जब विधिपूर्वक कोई व्यक्ति अपने जमीन के कब्जे में है और दूसरा अन्य कोई भी व्यक्ति उसे बलपूर्वक वहां से हटाना चाहता है या बलपूर्वक हटाने का प्रयास करता है, वैसी परिस्थिति में उस व्यक्ति विशेष के विरुद्ध में भी धारा 144 दंड प्रक्रिया संहिता का इस्तेमाल कार्यपालक दंडाधिकारी करके उस व्यक्ति को वहां जाने से रोक सकेंगे या उस व्यक्ति को निषेधाज्ञा के आदेश के अनुसार उस कार्य को करने से रोक सकते हैं। दोस्तों दोस्तों यह आदेश दो माह तक प्रवृत्त होता है, लेकिन दोस्तों किसी भी विशेष परिस्थिति में राज्य सरकार के आदेश से यह आदेश छह माह तक के लिए बढ़ाई जा सकती है। जैसे दोस्तों कहीं कोई गंभीर बीमारी उत्पन्न हो गया हो जो संक्रामक बीमारी है, आम जनता में फैलने वाली है। जैसे हाल में ही आपने देखा होगा कि Corona में ऐसी महामारी फैली हुई थी, उस समय भी सरकार जगह जगह विशेष पर 44 लगाई, यानी Lockdown लगा दिया उस जगह पर दोस्तों, ताकि आम जनता की गतिविधि बंद हो और बीमारी फैलने से रुके। या दोस्तों कहीं दंगा हो जाता है, कहीं बलवा हो जाता है, कहीं दो समुदाय के लोग आपस में टकरा जाते हैं, ऐसी परिस्थिति में भी राज्य सरकार वहां पर कार्यपालक दंडाधिकारी के माध्यम से निषेधाज्ञा का आदेश दंड प्रक्रिया संहिता की धारा 144 में लागू कर सकती है, जारी कर सकती है, ताकि वहां पर मानव गतिविधि न हो जिसके चलते कोई बलवा या दंगा न हो। इसे हम निषेधाज्ञा आदेश कहते हैं। इस तरह का आदेश या तो कार्यपालक दंडाधिकारी अपने स्वविवेक पर भी कर सकते हैं, अगर उन्हें ज्ञात हो ऐसी तब कि यहाँ कहीं लोक शांति के भंग होने की खतरा की आशंका हो, या किसी पीड़ित पक्षकार के आवेदन पर भी कर सकते हैं, या police वाले के सूचना पर भी कर सकते हैं। police भी जब लिखित सूचना कार्यपालक दंडाधिकारी को देती है कि फलाने जगह पर फलाने जमीन में बलपूर्वक कब्जे को लेकर, जमीनी विवाद को लेकर गंभीर शांति भंग होने का खतरा है, तो कार्यपालक दंडाधिकारी वैसे जगह पर उन व्यक्तियों के विरुद्ध में निषेधाज्ञा आदेश दंड प्रक्रिया संहिता की धारा 144 के अंतर्गत जारी कर सकती है। दोस्तों दोस्तों कार्यपालक दंडाधिकारी को अगर लगता है या किसी पक्ष के आवेदन पर यह लगता है कि अब वहाँ लोक शांति भंग होने की संभावना कम हो गई है या खतरा कम हो गया है, वैसी स्थिति में या तो वह अपने आदेश को वापस ले सकते हैं या उस आदेश के समय सीमा में कम कर सकते हैं। दोस्तों आजकल गांव घर में भी आप देखते होंगे कि बलपूर्वक एक दूसरे के जमीन को कोई दबंग व्यक्ति कब्जा कर लेता है, तो वैसे व्यक्ति भी न्यायालय में जाते हैं या police वाले के समक्ष जाते हैं और police वाले के पास रिपोर्ट लिखाते हैं कि हमारे जमीन पर कब्जे को लेकर शांति भंग होने की संभावना है। वैसी परिस्थिति में police ने कार्यपालक दंडाधिकारी को रिपोर्ट करती है और कार्यपालक दंडाधिकारी उस व्यक्ति के विरुद्ध में जो व्यक्ति बलपूर्वक कब्जा करने का प्रयास कर रहा है उन लोग उनके विरुद्ध में निषेधाज्ञा का भी आदेश जारी कर सकती है। दोस्तों या आप जानते हैं कि 144 धारा जो है ये दो माह तक ही व्यक्ति के विरुद्ध में प्रवृत्त होती है, गंभीर आशंका की स्थिति में ही छह माह तक बढ़ाई जा सकती है। अब दोस्तों आप समझ गए होंगे कि धारा 144।
दंड प्रक्रिया संहिता की धारा क्या है, यानी कार्यपालक मजिस्ट्रेट का वह अधिकार जो लोक शांति भंग होने से रोकने हेतु एक निषेधाज्ञा जारी करने का अधिकार है, वह क्या है दोस्तों। चूंकि दोस्तों संविधान के अनुसार यह माना गया है कि लॉ एंड ऑर्डर मेंटेन करने की जिम्मेवारी राज्य सरकार की है, जो राज्य सरकार अपने कार्यपालक दंडाधिकारी के माध्यम से इसे लागू करती है दोस्तों। दोस्तों कार्यपालक दंडाधिकारी के अंतर्गत DM आते हैं, SDM आते हैं या अन्य कोई कार्यपालक दंडाधिकारी आते हैं दोस्तों। यानी इस तरह का केस जनरली SDM साहब देखते हैं, इससे ही विशेष कुछ हुआ तो DM साहब देखते हैं, या अन्य कोई कार्यपालक दंडाधिकारी के भी समक्ष अगर इस तरह का विवाद आता है जिससे लोक शांति भंग होने का खतरा उत्पन्न हो गया हो समाज में, जिससे पब्लिक ट्रैंक्विलिटी यानी पब्लिक में न्यूसेंस फैलने का खतरा उत्पन्न हो गया हो, वैसी परिस्थिति में वे वहाँ पर निषेधाज्ञा 144 दंड प्रक्रिया संहिता की धारा के अंतर्गत लगा करके वहाँ पर मानव के गतिविधि को रोक देते हैं, उन लोगों को उस कार्य को करने से रोक देते हैं जिस कार्य से लोक शांति भंग होने का खतरा उत्पन्न हो गया हो दोस्तों। अब आप समझ गए होंगे धारा 144 क्या है दोस्तों। धन्यवाद। विशेष अगले वीडियो में। अगर मेरा यह वीडियो आपको पसंद पड़ा तो आप इसे लाइक करें, सब्सक्राइब करें, अपने दोस्तों को, अपने कुटुंब को शेयर करें ताकि वो भी समझ सकें कि अगर उनके ज़मीन पर या उनके समाज में किसी भी तरह की लोक शांति भंग होने की संभावना हो, किसी भी तरह की खतरा, लोक शांति पर खतरा होने की संभावना हो, वैसी परिस्थिति में वह इसका सहारा लेकर के कार्यपालक दंडाधिकारी के न्यायालय से निषेधाज्ञा जारी करवा करके उस आक्रामक व्यक्ति को रोक सके, उस आक्रामक व्यक्ति के विरुद्ध में कोई उपचार करा सके दोस्तों। धन्यवाद।